क्या आधित्त इस टूर्णामेंट में आगे बढ़ बाएगा ये देखेंगे हम प्रेक के बार पूचा थैंक यू थैंक यू सो मच ठीक से खेलो मैं तुम्हारे सारे ट्रिक्स जानती हूं सबको हराते हुए आधित्या फाइनल में पहुच गया है अभी ये देखा है कि इसरेस में फर्स प्लेस में एक के बाद एक सबको हराता जा रहा है आधित्या कि मोद का खेल खेलती होए भी चेज्स खेल रहे है आधित्या आधित्या अज भी हमारे साथ दुनिया के सबसे छोटे यंगेस ग्रैंड मास्टर इन देवर्ड यहां है हाव यू हैपी फाइनल में आप आदित्य की साथ खेलने वाले हैं हाव डू फिल हैपी अगर आदित्या आपको हरा दे तो हैपी जो भी पूछते हैपी बोलते हैं देखते हैं आगे फाइनल में क्या होता है एलाओ को इसको यह गया काम से आपको प्रेशन किस बात की गुरुजी उस चोटे को देखकर टीम पुट चार इंचिया क्या कर लेगा वामन के उथार को जानते हो ना पैर बढ़ाते ही पुरी धर्ती समागी थी विशुनाद जैसे दिगज की भी इस गेम में पसी ने चुट गये थे यह गेम अधित्य को दिबांग से खेलना होगा बिना दिबांग के भी कोई शत्रांज खेलता है क्या अंकल आधित्य के पैर देखिए मैं आधित्य के ट्रेक्स जानती हूं अभी वह कुछ ने कुछ करने वाला क्या करने वाला करने वाला के टुछ प हुआ है क्वगारी मैं देखिए मैं ड्रोगा करना आड़ी वह कुछें लाण है कर दो दो अचूंग आप्उश auto कर दिए और है और हैं जापना, भूपु का प्लाव यह जो है जाप घर दो है झालव जाप है जाप जापны जापना, यूचिंग है जापना, यू का पूलन एक ताक्षाया क्या हुआ आधित्य के क्वीन चली गई लगता है क्वीन के मामले में आधित्य के ग्रह ठीक नहीं है खेल में भी जम कर गई रियल लाइप में भी जम कर गई चुप-चाप से देख नहीं यार जीतने के लिए बड़ी मश्ली का जाल बिछा कर छोटी मश्ली को पकड़ना होता है रिजेंग लेकिंग निवसा नहीं है आधिक दिफिर से जीच चुका है कि अधितने दूर तक बहुत सकता है अरे बुठे तुम दोनों की किस्मत में रानी जरूर नहीं है लेकिन राजा हमेशा जीता है अरे ख़ले क्या हो आधिती जीच चलो अरे चलो ना टेररिस्ट का इल्जाम लगने के बाद नाशनल चांपिंशिप जीतकर कैसा लग रहा है मैं तुबारा आपसे कह रहा है मैं कोई टेररिस्ट नहीं हूँ लेकिन सब लोग तो आपको दोशी मान रहे हैं इस पर आप क्या कहना चाहेंगे सर एक बात हमेशा याद रखिएगा जूट कभी सच को दबा नहीं सकता आप यहां तक कैसे बहुंचा बता सकते हैं मेरे यहां नहीं की वज़े तीन लोग हैं मेरी लोयर मांसा एसपी करुनाकर जी और मेरी जिंदगी को नई दिशा देने वाले मेरे गुरू यहां है अरे चाह बुठे नहीं अवेली दुलहन की तरह शर्मा क्यों रहा है श्री जीत गए हैं आगे क्या अगर गवर्मेंट ने साथ दिया तो स्वीडन में होने वाले कॉमन वल्ड गेम्स में पार्टिसिपेट करना है अब आपको सभी मास्टर बहांड़ बार्स कह रहे हैं ऐसे बहुत सारे कैदी हैं जो टेलेंटेड उनको बस मौका नहीं मिल पाता है इस गेम से जो पैसे मिलेंगे उसका क्या करेंगे मैं जिस जेल में रह रहा हूं वहाँ एक स्पोर्ट्स क्लब बन माऊंगा मैं आप सबसे बिनती करता हूं कि आप भी उसमें सहाइता कीजिए इस इंस्पारिंग मिस्टर अधिक्या अल्द वेरी बेस्ट थैंक्यू मास्टर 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 तुम्हारी फोटो इसमें छपी है कि मास्टर बिहाइंद अपार्ट इसान के हसने पर गाल पर डिंपल पड़ते हैं अच्छा है यह स्पोर्ट्स कॉंप्लेक्स डिजाइन है सर यह चेस रूम और यह करम रूम सर यहां पर पेंटिंग रूम होगा और यहां पर चोटी सी लाइब्रेरी और टेबल टेब इस तरफ कैदियों के लिए ट्वाइलेट्स आएंगा सर नाइस अधित्य की रिक्वेस्ट का बहुत अच्छी तरह रिस्पॉंस मिल रहा है कई लोग डोनेट करने के लिए सामान लेके आ रहे हैं मुझे खुशी है अधित्य के दोस्त के तौर पर तुम भी अपनी पूरी अधित्य कोशिश कर रहे हैं वेरी गुड गुड कुछ भी करके ये स्पोर्ट्स कॉंप्लेक्स फिनिश करते हैं बस एक बात याद रखना जैस में ग्रैंड मास्टर बनना है तो तुम्हें एक मास्टर के जरूरत है मैंने गुरु जी के बोला है जाकर मिल लेना थैंक यू भाईया कॉमन्विल्ट गेम्स के लिए और बेस नमस्कर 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 तुम भी उतने ही आगे बढ़ो गया दित्या आपका इंकरेश्मेंट रहा तो जरूर सर मेरे इंकरेश्मेंट का क्या आज एकी दिन है मेरा ट्रांसफर हो रहाया देतिया और कोई मेरी मदद चाहिए तो बताओ आपकी इतनी मदद काफी है सर उस भगवान से मन से प्रातना करूंगा कि तुम कोट से बरी हो जाओ थैंकु सर गल नया स्पिया रहा है उसकी रेपिटेशन सही नहीं है वो कुछ भी कहें ध्यान मत देना कमन्वेल्थ केम्स पर फोकुस करना ठीक है यस थिल्च राव थैंकु सर कुछ शोटिoleony क। कुछ फिर और निक लोग जिलोगा कर नोगिवा जो कि रोड़ियो कि अधिया नाम बोलो अधित्या सब्सक्राइब कहां पैदा हुए पता नहीं सर इसी देश में पैदा हुए थे ना जी सर जहां पर तुम पैदा हुए और जिसने तुम्हारा पेट भारा उसी जमीन को खा गए देश्ट्रोही नहीं कि नजरों की घबराट कह रही है कि तुम कुछ चुपा रहे हो चुपाने के लिए कुछ होना चाहिए कि लिए हुआज बाटने कि तुम काले बडता प्रह प्राटने कर दोंके पर हाँ हुआ हुआ जिस गले में फाशी डालनी चाहिए उसमें मेडल्स पढ़ रहें एक टर्रिस्ट को मास्टर कहा जा रहा है मैं टर्रिकर नहीं हूं सर तो फिर क्या हो बताओ ये है मेरी आईडिन्टिटी SP मेरी पहचान ये है तुम्हारी आईडिन्टिटी क्या है मेरी तो ट्रिगर है आतंकवादी टेरिरिस्ट देश द्रोही ये ही है तुम्हारी पहचान कल नया एस पी आ रहा है उसकी रेपिटेशन सही नहीं है वो कुछ भी कहे थ्यान मत देना कॉमन वेल्ट गेम्स पर फोकस करना ठीक है इसी वक्त से तुम्हारे चेहरे पर ये हंसी अब नहीं दिखेगी ये क्या है जस पीस सर कौन सा पीस है किंग सर मुझे तो ये गातक हत्यार लग रहा है उससे बाते क्या कर रहे हैं सार तरिकर दबा दीजिए बिश्किर अगर तुबारा ज्यादा भगवास की या सिर उठा कर देखा तो ऐसी काल कोट्री में डाल दूगा कि कभी सूर्योदे नहीं देख पाएगा ले जो इसे और इसकी और आप दिखाओ विम पाट्रोय इस जेल के ब्लॉक सी सेल नंबर साथ में जो कैदी है वो टेरिस्ट है उसके पास जेल में घा तक हतियार बरामद हुए जिसका इस्तिमाल करके वो ट्रिगर नाम के कैदी को मारना चाहता था ऐसी खतरनाक सोच रखने वाले इस टेरिस्ट को बाकी कैदियों से मैं दूर रख रहा हूँ है इसे ले जाकर सुलेट्री में डाविए चलो सर नेक्स मंथ कॉमनवेल्ट चेस कॉंपटिशन में पार्टिसिपेट कर रहा है एक देश द्रोही का केस लड़ने के लिए तुम आगयाई हो तुम्हारी जितनी हिम्मत मुझ में नहीं है प्लीज सर तुम होश में तो हो ना वो एक आतंक वादी है उस ब्लास्ट में मेरा भाई मरा था वो कहीं फांसी से बच ना जाए इसलिए कई लोगों के तलवे चार्ट कर मैंने यह पोस्टिंग करवाई है सर आदेत्य और उस बॉम ब्लास्ट का कोई संबंध रही है इस इनसेंट वैसे तुम्हारा संबंध क्या है उससे वो तुम्हारा क्लाइंट है तुम उसकी लोयर हो कहीं ऐसा तो नहीं कि एक लोयर उसी के क्लाइंट बन गई है वांस यादित्य को नहीं तुम्हें देनी चाहिए मांसा यह पेपर पुड़ो लिखा है कि तुम्हारा और उस टेररिस्ट का अफेर है जहां भी देखो तुम्हारी ही बाते हो रही है पूरे कौट में भी यही टॉपिक है टेररिस्ट और लॉयर के भीच अफेर हां हां सर क्या जमाना आ गया है यार मांसा के बारे में तो जानता है उस जेलर ने बदले के लिए ही सब किया है न हरजगा हर पिपर में वही बादशापी है उसकी शादी कर दो अब तीवी में आरे हैं मैं कोई सुपर स्थार हूं जो टीवी पर आऊंगा सुबह बालकनी में ब्रश करते वग किसी ने चोरी से वीडियो बना लिया मेरा सुरो हमारे घर को लोगों ने खेल लिया है दर्माजे बंद कर दो फिल्किया बंद कर दो डेटी तुम कहां जा रही हो आज से तुम्हें कोट जारी की कोई जरूत नहीं यह क्रिमिनल के सौपक अगर मैंने ही गलती की थी आज से तुम आठ ये केस ही सहालोगी बस टेर्रिस्ट अधिक्टे के साथ लॉयर मांसा का अफेर चारो तरफ फैल चुका है लो सुन लो अफ़ाओं का बजार पूरी तरह से गरम हो रहा है मसाला मार के आप ही ने तो कहा था ना पापा डरना मत लेकिन मोझे डर लग रहा तुम्हारा नाम होगा ये सोच कर मैंने केस तुमें सब्पा और अब यजो हो रहा है वो अच्छा नहीं होरहारा बैदा अच्छा क्या है में जानती हूँ पहले छोटी सी अवाच से ही डर लगता था पर अब नहीं इस शोर से मैं डरने वाली नहीं सर उसे अंदर डालने के खिलाफ लॉयर ने कोट में इंक्वारी की अपील किये यह स्पोर्ट्स कॉम्पलेक्स बनाकर पबलिक में सिंपथी क्रियेट करना चाहता है मैं आसा नहीं होने दुगा हूँ अगर किसी कैदी ने उसकी तरफ से गवाही दी तो वो जिन्दगी भर यहीं सड़ेगा चेस खेल कर हीरो बनना चाहता है अब वो किसी चेस कॉम्पटीशन में पार्टिसिपेट नहीं कर सकता समझ में आया तुम्हें आज़े कर दो कि अगर दो कि अगर के एसपी पर मांसा ने जो एंक्वाइरी करवाई है उस पर चानबीन करने वाले अधिकारियों ने वहां के कैदियों से सवाल किये हमें पता चला है आधीत कि कोई गलती नहीं है और एस्पी नर्स इहार रेड़ी ने अपने पांद का गलत खाइदा उठाया है, इसलिए फर्दर एंप्वाइरी करने का फैसला किया गया है, आधित्यों को कॉमन वेंद गेम में पार्टिसिपेट करने की इचादत दे दी गई है, है, मानिकंद, आपने मेरी मदद की, इसलिए बहुत-बहुत शुक्रिया, लेकिन अब मैं चाहता हूँ कि आप हो सके तो मुझसे दूर रहें, क्यों, फिर किसी ने कुछ लिख दिया, जिनकी आँखों पर परदा पड़ा होता है, उन्हें सचाई नहीं दिखाई देती, हम सच कितना ही बोल तब में, और आज में बहुत फर्क दिख रहा है, अच्छा ही है नो, एक इंपोर्टेंट बात बताने के लिए आई थी, उन्चाई टेररिस्ट को फांसी देने के ओडर्स आ चुके हैं, माफी नामा आने तक ध्यान से रहूं, मास्टर, मास्टर, गवाही देने के लिए ब लोगों की और इसकी अच्छी दोस्ती हो गई है, इसलिए तो तुम सबने मेरे खिलाफ गवाही दिये है ना, जाओ, जाओ, मैं जानता हूँ कि तो दोखे बाज है, इधर का उधर और उधर का इधर करने में माहिर, दोखे से अगर तुने यहां से भागनी की कोशिश की, तो मेरी तरफ से एक सलाह ले ले, मैंने अपने करियर में दस लोगों को टपकाया है, भागनी की सोचेगा, तो ग्यारा हो जाएंगे, ज्यादा दिमाग लगाया तो भास्म हो जाएगा, जैसे एक फकीर की जानतोते मी थी उसी तरह, तेरी चान मेरे हाथ में है, तेरे पास यहां से भागने के लिए सिर्फ और सिर्फ एक ही रास्ता है, जानता है वो क्या है, खाएब हो ना होगा, आबरा का डाबरा, आबरा का डाबरा, क्या हुआ आदित, एस पी ने धंकाया, तुम चिंता मत करो भाई, तुम्हारे साबून के डिब्बे वाला, सीक्रेट मेरे अलावा और कोई नहीं जानता है, छोटी सी बात पर इतना घुस्सा क्यों हूँ, अच्छा दस दे दो, अरे ने ने ने, पचीस दे दो, तुम्हा अल्रे मेस्क, थाइक यू क्यों औरे बुड़े, यहां से रिहाई के बाद रंग बदल गया, फेस पैक लगा राया क्या है? तेरे एकाउंट में 25,000 जमा कर दिये हैं, इस बार आना तो, फेस पैक, ब्यूटी क्रीम और मुलतानी मिट्टी भी लेकर आना, दोबारा क्यों आँगा, क्यों नहीं आएगा, आना ही पड़ेगा ना, वो सोने का अंडा देने वाली मुर्गी है, इस बार लाख रुपे का अंडालाना, गुसा क्यों होता है, स्लिप पर स्लिप रखकर तुम्हारा शिष्य गेम कैसे जीत रहा है, सब को बता दूं क्या, मेरे मन में एक सवाल है, बोल, चेस में हाथ गोडे तो होते हैं गुरूजी, लेकिन शेर क्यों नहीं होता, वो बहुत पावरफूल है न, त्याग किया है शेर और सींच शक्तिशाली होते हैं और शक्ति के चक्कर में व नियंतरण खो देते हैं और इन्सानों के साथ नहीं रह सकते हैं चेट में प्रेकिंग न्यूज आदित्य कॉमन्वेल्ट के फाइनल में पहुच गया है इसे यह कह सकते हैं कि आदित्य अद्बूत है फाइनल में आदित्य फिलिपाइन ग्रैंड मास्टर आदित्य कहें लोगों को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है तुम सुपर हो बॉस फाइनल में पहुच गए अब जीत तुम्हारी ही है अब तो हम लोगों के साथ चलोगे ना बॉस देखो बॉस फासी ना मिले तब भी जिंदगी पर जल में रहना होगा इतना तो जानते हो ना हर बात पर मुंडी क्यों हिलाते हो बॉस उन्तिस घंटों के बाद हम लोग यहां से भाग जाएंगे पक्का बहुत वक्त है जरा सुना जाता है और उसकी इस इच्छा को पूरी करने में कोई गलत बात नहीं उमीद करता हूं कि मेरे इस फैसले को यह समाज बहुत अच्छे रूप में देखेगा हलो बापा कोट ने इस महीने के 27 को आधित्य को वर्ल्ड चैंपिन चेस्ट प्लेयर के साथ खेलने के परमिशन दे दी है कि सिग्रेट है क्या अब तक तो नहीं खरीदी आज मैं विश्वविख्या चेस्ट प्लेयर के साथ मैच खलने माला हूं आएगा सरूर तेन बजी वहने वाले मैच के बारे में बता रहे हो सुबह साड़े चार बजे तुम्हें फास ही लगेगी महुसे डर नहीं लगता तो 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 नहीं लगता है आप यहां पर आयों उसके लिए थैंक्स हाँ, तुम्हारे बारे में बहुत सुना है, तुम्हारे साथ खेलने की इच्छा भी है मेरी, आप मुझ पर दया मत दिखाएगा, मैं आपके अंदर के जीनियस के साथ खेलना चाहता हूँ, आल दे बेस्ट, कि भूम की बादा हूँ, जी चहिसमें पर दे का हूँ, आपके जीनियस के साथ रहा हा बाद़ बाम की उसर मोप्तित, कि और मतने की आपके भी है वाश्रूम जाने दो रोक नहीं सकता क्या कुछ चीज़ें रोकने नहीं जाहिए साथ ए तरवाजा खोल के रखना ए तरवाजा खोल के रखना ए ए दस गंटों में यह मरने वाला है पीने दो पीने दो पीने दो ए तरवाजा ए ओ थे तरवा पाजाए वाजाए रखने तरवाजाए वाज़े दाखना पाई सब कुछ ठीक है अप प्लीज बैट जैंगी को अधरी हो अग्या मत्त नियां कि अभी किला धर। तरूज करा हो फ्लॉर में गठा हुआ ये ये तोच लिख ड़ा हूं कि अब बिला किया है तो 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 कर यहां से भागने की कोशिश कर रहा है इस तनल को चारों तरफ से घेर लो चंदी करो वो यहां से भागने न पाए कर जाएगा सर कल मरने वाला था ना आज ही मारेगा जल्दी करो वो यहां से भाग रहा है जल्दी थोदो कि अ कि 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 अब्रा का डाब्रा सब को मात थे के भागिया वह कि कि यहां आए टमी डोर है सर गोले पर भीवार के सिभा कुछ नहीं मिला कि चेक्मेट कि क्रेंड मास्टर करेंडली भाग यहां से कि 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 कऊ हलो हलो अदित्या इतने वक्त के बाद भी आपने पहचान लिया तब तुम्हारी खामोशी को नहीं पहचाना अब मैंने पहचान लिया है मैं ज्यादा देर बाद नहीं करपान का कहा हो कैसे हो यह नहीं पूछूँगी कैसे किया यह बता दो कुछ बातें राज रहें दो ही अच्छा हैं, आशा करता हूँ आपसे दुबारा मुलाकात होगे. लेट्स लीव इट टू फेट. अहम नियतिम निश्च्या भी. ख्षमा याचना के बाद भी जेल में रहना पड़ेगा. ये बात मुझे अच्छी नहीं लगी. स्वामी से बिलने के बाद मुझे एक खयाल आया. यही पर एक कंस्ट्रक्शन कंपनी में सिविल इंजिनियर के पोस्ट पेट. मैं भी रिटार होने के पहले वहाँ पर एक… मैं जिस जेल में हूँ, वहाँ एक स्पूर्स क्लब बनाना चाहता हूँ. स्वामी जिस कंपनी में काम कर रहा है, उसकी तरफ से कम प्राइस में टेंडे भरने के लिए कहा, मेरे बचने का वही एक रास्ता था. जमीन के 20 फीट अंदर डमी स्टॉम वाटर डिस्चार्ज ड्रेन बनाना होगा. किसी को पता ना चले ऐसे कंस्ट्रक्शन प्लाइन में चेंज करना होगा. मुझे लगा कि मैं पकड़ा जाओंगा. क्योंकि जो चिठी मुझे आपको देनी थी, वो विनए के हाथ लग गई. और उसके अंदर स्मूग की डीटेल्स थी. उसका मूँ ना खुले, इसलिए हमें उसे पैसे भी देने पड़े. सब कुछ प्लाइन के हिसाब से हो रहा था. स्पोर्ट्स कॉंपलेक्स की उपनिंग बची थी. और सही वक्त देखकर प्लाइन को एक्जिक्यूट करना था. लेकिन ठीक उसी वक्त. तेरा आखरी मुहूरत निकल चुका है. वक्त नहीं है. कुछ भी करके स्पोर्ट्स कॉंपलेक्स में जाना होगा. मैंने अपना आखरी मैच विश्वनातन आनंद के साथ खेलने की इच्छ जटाए. मैच के बीच में आदित्य वाश्रूम के लिए पर्मिशन लेगा. वाश्रूम में एंटर करने के बाद फ्लश के पीछे वाले नॉब को प्रेस करते ही. पूरे वाश्रूम में धुआ भाब हैल जा ऐसी सेटिंग थी. जैसा कि मैंने सोचा था. उन सब का ध्यान भटकाकर मैं पिलर में चला गया. पीउ फूम से पिलर को फिल कर दिया. एक टेररिस्ट भाग गया इस बाद से पूरा देश भड़क गया. बाद ठंडी हो तब तक मुझे कुछ महिने उसी कमरे में रहना पड़ा. लोगों को लगा कि मैं पुलिस यूनिफॉर्म की भेस में भाग गया. आज तक कोई नहीं जान पाया के आखिर में भागा कैसे. एक इंसान को जीने के लिए जो भी चाहिए वो सारी चीज़ें स्वामी ने दे दी थी. ट्राइफ्रूट्स, विटमिन टैबलेट्स, पानी, जो भी मुझे चाहिए था वो सब कुछ वहां मौझूद था. कंस्ट्रक्शन के टाइम पर वहां एक टरनल बनाई गई थी. उस टरनल को पूरा खोद कर मैं वहां से खुद दूर चला गया. जो गलती की ही नहीं उसके लिए सॉलिटरी सेल में टॉर्चर किया गया. और वो अनुभव मुझे यहां कामाया. कहाँ है तू? तीन मेहने हो गए. शरीर, मन, बुद्धी, रॉष्णी चाहते हैं. दुनिया हर वक्त कोई ना कोई नई ख़बर ढून रही होती है. कुछ दिन बाद मुझे सब ढूल गए. मैं जिस वक्त का इंतिजार कर रहा था, वो वक्त आ गया. उजाले से मिलने के लिए अंधेरे से रूबरू होना पड़ता है. बिना सरहत का आस्मान, ठंडी-ठंडी हवाएं, समुद्री लहरों की आवाज, बहता हुआ पानी और एक खूबसूरत जगए पहुँच गया था मैं. झाले से एक पहुआज़ वक्त आस्मान, झाले से रूबसूरत जगए पानी और एक खूबसूरत जगएंगेरे से टोबसूरत जगएंगेरे से लिए आवाएंगेरे से टोड़ता है.